नमस्कार दोस्तों, मैं हूं doctor Amit Maheshwari, business trainer, corporate trainer, motivational speaker and CEO Mettas Overseas Limited. Friends, एक कहानी मैं आपको यहाँ बताना चाहता हूँ। हम में से बहुत सारे लोग अपनी लाइफ में बहुत अधिक तरक्की करना चाहते हैं, अपने Business को डेवलप करना चाहते हैं। ऐसी एक बिजनेसमैन था और बिजनेसमैन अपने गुरु को बहुत मानता था, लेकिन अपने Business में पूरी मेहनत करने के बाद भी, बहुत ज़्यादा एफर्ट्स करने के बाद भी वो Business को ग्रो नहीं कर पा रहा था। मतलब कहीं ना कहीं Business में वो स्टक हो गया था। तो उसने सोचा क्यों ना इसका उपाय अपने गुरुजी से पूछा जाए, और वो अपने गुरुजी के आश्रम में गया। गुरुजी से कहा, गुरुजी मुझे ये बताएं कि मैं आगे ग्रोथ कैसे हासिल करूं। तो गुरु ने कहा, अगर आप ग्रोथ हासिल करना चाहते हैं ना, तो कल सुबह पाँच बजे नदी के किनारे मुझे मिलना। अब शिष्य ने सोचा, गुरुजी ने नदी के किनारे मुझे क्यों बुलाया है, चलिए कोई बात नहीं, गुरुजी ने बुलाया है तो मुझे जाना चाहिए। वो व्यक्ति सुबह पाँच बजे गुरुजी के पास नदी के किनारे पहुंचा। तो गुरुजी नदी में स्नान कर रहे थे। उन्होंने कहा, यहाँ एक बाल्टी रखी है और एक मग रखा हुआ है, आपको एक काम करना है, इस मग से इस बाल्टी को भरना है। उस व्यक्ति ने गुरुजी के कहने पर बाल्टी को भरना शुरू किया। तभी गुरुजी ने कहा कि ध्यान रखना, जब तक मैं मना ना करूं तब तक इस बाल्टी को भरते रहना। उस व्यक्ति ने ऐसा ही किया, बाल्टी में एक मग, दो मग, तीन मग, चार मग लगातार वो डालता रहा और बाल्टी भर गई। वो देख रहा था कि गुरुजी मुझे कब मना करेंगे बाल्टी भरने के लिए, क्योंकि बाल्टी में पानी भर चुका है। लेकिन गुरुजी ने कुछ कहा ही नहीं। वो व्यक्ति लगातार मग डालता रहा और पानी फैलता रहा। तभी गुरुजी ने कहा कि अब मैं आपको बताता हूँ कि आप लाइफ में कैसे आगे बढ़ सकते हैं। तो उस व्यक्ति का प्रश्न था कि गुरुजी, जब आपने देखा कि बाल्टी भर चुकी है, उसके बाद भी आपने मुझे बाल्टी में पानी डालने से मना नहीं किया। तो गुरुजी ने कहा, यही हम लोगों के साथ होता है और यही आपके सवाल का जवाब है। हम लोग अपने Business में, अपने प्रोफेशन में, अपनी लाइफ में बहुत सारा ज्ञान अर्जित कर लेते हैं और जिसकी वजह से हम ये सोचते हैं कि हमें सब कुछ पता है और हम आगे वाली चीज़ों को सीखना बंद कर देते हैं, जिसकी वजह से हमारी अवस्था उस बाल्टी की तरह हो जाती है जो पूर्ण रूप से भर चुकी है और उसमें एक्स्ट्रा पानी नहीं आ सकता। यदि आपको लाइफ में आगे बढ़ना है तो आपको नई चीज़ों को सीखना होगा, समझना होगा और पुरानी बेकार अनुभवों को भूलना होगा। मतलब जब आप नई चीज़ों को सीखेंगे तो आप नए तरीके से आगे बढ़ेंगे। आप अपनी लाइफ में हर वो टारगेट अचीव कर सकते हैं जो आप अचीव करना चाहते हैं। इसीलिए ज़रूरी है उस बाल्टी में से कुछ पानी जो पुराना हो गया है उसको खाली करने की और नया पानी भरने की। गुरुजी ने भी यही कहा था कि जब तक आप बाल्टी को खाली नहीं करेंगे, नया पानी उसमें नहीं भरा जा पाएगा। और यदि आपके मन में कोई भी प्रश्न है तो कमेंट बॉक्स में लिखकर बताएं या मेरी टीम को कॉल करें। इसके अलावा अगर आप बिना इन्वेस्टमेंट के Business करना चाहते हैं तो आप मेरी कंपनी के एसोसिएट पार्टनर बन के लाखों रुपए कमा सकते हैं, जिसके लिए आप अपना नाम, क्वालिफिकेशन और सिटी डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिए हुए नंबर पर व्हाट्सएप करें। हमारी टीम आपको खुद कांटेक्ट करेगी। स्वस्थ रहें, मस्त रहें। मैं डॉक्टर अमित माहेश्वरी आपके सुनहरे भविष्य की कामना करता हूं। जय हिंद, जय भारत।